तो यह मेरा टेरिस गाडन है तो इसमें मैं फूल सबजी सोपती सब लगाते रहती हूं तो यह करी पता मैं लगाए हूं तक इतना अच्छा हारा घाना हुआ है देख सकते हरियरी पता है इसका गुरोथ भी कितना अच्छा हुआ है तो यह एक पलास्टी के पॉर्ट में मैं लगाए हूं जो भी डबा निकलता है बेस्ट उसमें में लगा देते हैं तो देख सकते हैं भी बड़ा डबा है तक इतना अच्छा है से भी जड़ है घाना हुआ है इसी में करेला के प्रण भी जम गिया है बीज अपने गिर गिया होगा तो जम गिया मैं करेला भी लगा देती हूं सबजी भी लगाते रहती हूं तो यह साग भी में लगा देती लाल वाला तो तैयार हुआ था तो मैं निकाल ले थी दो तीन इसी में रह गिया है तो देख तो देख सकते हैं कितना अच्छा तयार हो गया है इसी टामाटर को हम लगाते हैं तो बहुत है अच्छा फड़ता भी है तो आज हम निकालेंगे दूसरे पॉर्ट में लगाने के लिए तयार हो गया है इसी साइज के हम लगाते हैं तो हम निकाल रहें देख सकते हैं तो पहल लगाना है तेख देख सकते हैं पेंट का डिबा है तो इसी में लगा दे रहे हैं मीटी पहले में तयार के बना के रख लिए थी और पानी भी पहले में डाल दे थी मीटी में तो मीटी भी फुल गिया है तस अभी में इसी तरह लगा दे रहे हैं तीन चार करके पौधा इसी तरह लगाते हैं तस सेट कर देते हैं विस तरह इसे मीटी से दबा देते हैं अच्छे से अब देख सकते हैं इस तरह हम लगाए हैं एक इसी तरह प्रेंड के डावा पहले भी में लगा दिन तो यह 10 दिन पहले में लगाई थी तो यह इतना बड़ा हो गया है देख सकते हैं घाना हो गया है अब टा माटर के गाची है तब यह भी एक पलास्टिक है तब है इसमें भी हम लगा दे रहे हैं तो यह बड़ा है तो इसमें हम ज्यादा लगाएंगे तीन से चार जगें इसमें हम लगाएंगे तो देख सकते हैं टीने केक ड़बा इसमें भी हम लगा दे रहे हैं इस तरह और इसी तरह और मैं पहले लगाईंगे टो ज्याए में तो देख सकते इतना बड़ा हो गया इभी दस दिन पहले मैं लगा shy ती यह टामाटर अच् ok हो गया है या साइज हो गये देख सकते ईसका अभी कितना उशा ग्रोथ हो गया है में कर बहुत इससी तरह में सभी में लगा दि किताहब भी इस तरह लगा सकते है अपने टेरिशई गारण याण तब 안 mirror न है सब जी फूल असोपति कुछ भी लगा सकते हैं अभी तो सिजन चल रहा है